इस बुल्ला के अपने वीडियो वाइरल करने शुरू करती है हिजबुल्ला के इस वीडियो में बताया जा रहा है कि वो इसरेल पर हमले के लिए तयार है इस वीडियो में हिजबुल्ला का मैसिज साफ है कि उसका अटैक ऐसा होगा जो इसरेल रोक नहीं पाएगा इस वीडियो में हिजबुल्ला का मिलीशिया कमांडो ऑपरेशन के तरफ इशारा कर रहा है इस वीडियो में हिजबुल्ला बता रहा है कि उसके कमांडो मोटर साइकल पर आएंगे और एसरेल की सेना भागती हुए नजर आएगे हिजबुल्ला ने इसरेल को भी धंकी दी है हिजबुल्ला ने अमेरिका को भी बता दिया है कि वो समंदर में उसका जंगी बीड़ा डूबो देगा अईसा मुम्किन है हिजबुल्ला की इस चेताउनी को इसरेल में बहुत गंभीरता से लिया जा रहा है हेजबुल्ला कैसे युद्ध लड़ता है ये इसरायल पहले भी देख चुका है इस बार svenगाजा को बचाने के लिए हेजबुल्ला इसरायल से लड़ना चागा है और इस बात को लेकर इसरायल से जादा अमेरिका बेचैन हो गया है ये दोनों देश हेजबुला को आतंगवादी गुट मानते हैं जबकि रूस, चीन, कतर, इरान और भारत भी हेजबुला को आतंग की संगठन नहीं मानते सयुक्त राशु भी हेजबुला को सिर्फ एक मिलीशिया मानता है लेकिन हेजबुला की नई धमकियों के बाद कई सवाल उठे है। सवाल नमबर इक हेजबुला कौन है? तो जवाब है, हेजबुला लेबनन की एक राजनितिक पार्टी है और इसका अपना एक मिलीशिया है। सवाल नमबर दो, हेजबुला की ताकत क्या है? तो जवाब है हिजबुल्ला के पास एक हजार लड़ाके हैं जो लेबनन की आर्मी से भी खदरनाग पूर्स मानी जाती है सवाल नमबर तीन हिजबुल्ला क्यों इसरेल और अमेरिका को धमकाता है हिजबुल्ला ने रूस की फाज के साथ मिलकर सीरिया से आइसिस को पूरी तरह खत्म कर दिया हिजबुल्ला ने एरान के ओरडर पर सीरिया में युद्ध लड़ा और अब वहां तैनात है सवाल नमबर पाँच क्या हिजबुल्ला इसरेल को हरा सकता है हिजबुल्ला 2006 में इसरेल के खिलाफ युद्ध लड़ चुका है 34 दिनों तक चले इस युद्ध में इसरेल को सीजफ फायर के बाद लेबनन से तीछे हटना पड़ा था अब 7 अक्टूबर को हमास के अटैक के बाद गाजा पर इसरेल के हमलों ने हिजबुल्ला फोर्स को सुपर एक्टिब कर दिया है हिजबुल्ला ने बहुत साप साप शब्दों में कह दिया है कि वो इसरेल पर हमला कर देगा और ये वार्निंग देने से पहले इस्राइल तक मैसेज पहुचा दिया कि अगर इस्राइल की सेना फिलिस्तीन के गाजा में घुसी तो वो उत्तरी सीमा की तरफ से इस्राइल पर चढ़ाई कर देगा इस्राइल और लेबनन की बीच करीब 130 किलोमीटर लंबा बॉर्डर है और यहां संयुक्त राश्ट की शांती सेना तैनात रही है इसमें भारत की फॉज भी शामिल है इस सुवक्त इस्राइल को गाजा से ज़्यादा इस बॉर्डर की टेंशन है क्योंकि अगर इस्राइल गाजा में घुसा तो हिजबुल्ला उत्तर की तरफ से इस्राइल से हमला बोल देगा हमास और इस्राइल की सेना एक दूसरे के खिलाफ कितनी ताकत रखती है और क्या हिजबुल्ला वाकई इसरेल के लिए ऐसे हालात पैदा कर सकता है कि वो उसे हरा दे इसे समझने के लिए आपको हिजबुल्ला के उस चेताउनी को समझना पड़ेगा जो उसने अमेरिका खुदी है क्योंकि अमेरिका ने अपनी नौसेना का केरियर बैटल ग्रॉप भूमा धिस सागर में पहुचा दिया है अमेरिका का ये बेडा जिसमें फोड केरियर के अलावा पांच बहुत ही खदरनाक डेस्ट्रॉयर हैं इन सब में हर तरह की एक हजार से ज़ादा मिसाइल किसी भी वक्त खमले के लिए तयार है कोई दुश्मन नहीं चाहेगा कि उसके सामने ऐसी चुनावती खड़ी हो जाए इस वक्त ये केरियर इजरेल के घाज़ा में पश्चिम में भूमत दिसागर में तैनात रहेगा और वहीं से ओपरेशन चलाएगा उसकी रेंज में लेबनन भी होगा, सीरिया भी होगा, तुरकी भी होगा और मिसर के आज़ पास का इलागा भी होगा यहीं से ये इस्रेयल के एर स्पेस को सुरक्षत रखेगा और हमला भी कर सकता है ये सब आपरेशन अमेरिका के फोर्ड क्लास के कैरियर और उसके बेड़े में मौझूद बड़े बड़े डेस्ट्रॉयर पूरा कर सकते हैं ऐसा अमेरिका पहले इराक में कर चुका है उसमें अफगानिस्तान में करके दिखाया है और इरान को भी वो लगातार धमकी देता रहा है इस्रेयल के लिए भी जेरार्ड फोर्ड करियर को भेजना एक बड़ा युद्ध छेड़ सकता है यही फरोसा अमेरिका अब इस्रेयल को दिलाना चाहता है कि समंदर से ओपरेशन चला कर अमेरिका सीरिया पर भी बंबारी कर सकता है लेबनन के बॉर्डर को भी सेनिटाइज कर सकता है लेकिन लेबनन में हिजबुला को अब इरान से ऐसी मिसाइल मिल चुकी है जो अमेरिका के इन विशाल काय जहाज को पल भर में डुबो सकती है इस मिसाइल को लेकर हिजबुला का खौफ बढ़ चुका है और वो सीधा सीधा अमेरिका के जहाज को डुबा सकता है इस खत्रे को हलके में नहीं लिया जा सकता लेबनन ने 2006 में इसरैल में एक कॉरवेट यानी जंगी जहाज पर एंटी शिप मिसाइल से हमला किया था इस हमले में इसरैल के युद्धोत को भारी नुकसान पहुचा था अब हिस्बुल्ला के पास जो एंटी शिप मिसाइल है उसकी रेंज 300 किलो मीटर तक है इसलिए लेबनन या इसरैल से ये फासला बनाना अमेरिका के लिए जरूरी हो जाएगा इसमें कोई शक नहीं कि हिस्बुल्ला की लीडर्शिप पहरान से मिलने वाड़े ओर पर काम करती है इसलिए सवाल ये भी कि क्या इरान चाहता है कि हिस्बुल्ला इसरैल पर अटैक करते एरान ये भी बहुत अच्छी तरह से जानता है कि इस वक्त इजरेल बेहत कमजोर है या फिर अमेरिका के शक्ल में उसे नई ताकत फिर से मिल गई है इस वक्त फिर से मिल गई है ये अमेरिका से मिली M109 तोप है। 155 मिली मीटर की ये तोप टैंक नुमा बक्तर बंद गाड़ी पर फिट कर दी गई है। और ये एक मिनट में चार गोले दाग सकती है। इस तरह से देखा जाए तो लेबनन बॉर्डर पर इसरेल ने अपनी तयारियां पुखता की हुई है वहीं लेबनन की तरफ से आप इसरेल की एक पोस्ट देख सकते हैं। यहां रेडार भी लगे हुआ हैं और इलेक्ट्रानिक सिस्टम भी जो हिजबुल्ला की हरकतों पर नसर रखते हैं। इन इलाकों में 7 अक्टूबर के बाद से तनाओ फैला हुआ है। लेबनन की आर्म अक्टूबर के बाद से आप इसरेल के बीट जो बॉडर है। वहां तनाओ बहुत ज्यादा है। सनाटा सचाया हुआ है। यह वो खामुशी है जो तूफान से पहले देखी जाती है। इसलिए यहां के लोगों को भी पता है कि बहुत जल्दी युद्ध का एपी सेंटर घाजा से निकल कर लेबनन तक पहुंच सकता है। यहां तैनाओ संयुक्त राज्ट की सेनाएं भी अलर्ट मोड पर है। लगातार पेट्रोलिंग हो रही है। लेकिन इसरेल के लिए एक बहुत ही बारीक बातें आपको बताते हैं। आसपास के इलाकों में तैनाद की जा रही है। यह हम भी गाडियां हैं। जो लगातार यहां तक फौज को पहुचाने में लगी हुई है। और तभी से यह इलाका इसरेल के कंट्रोल में है। देखा जाए तो इस स्वक्त पूरे पश्चिमेशिया में युद्ध की चंगारी पहुच चुकी है। इसरेल से लेकर घाजा और घाजा से निकली के आग अब लेबनन पहुच चुकी है। चंगारी सीरिया और इरान में भी नज़र आ रही है। झाल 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 झाल